jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कोरोना के बत्तीस सौ अंठावन मरीज मिले, तैंतीस सौ इक्यावन हुए स्वस्थ, एक्टिव केस तैंतीस हजार बानवे। Jharkhand में कोरोना के बत्तीस सौ अंठावन मरीज मिले हैं, जो Ranchi से एक हजार दो, पूर्वी सिंहभूम सात सौ इक्यावन, हजारीबाग तीन सौ इकतीस, बोकारो एक सौ उन्नीस, धनबाद अड़सठ, रामगढ़ संतावन, पश्चिमी सिंहभूम निन्यानवे, कोडरमा उनचालीस, पलामू एक सौ सात, देवघर एक सौ अठारह, गुमला अड़तालीस, गिरिडीह सत्रह, खूंटी तिरपन, लातेहार पच्चीस, सिमडेगा इक्कीस, सरायकेला खरसावां तेरह, गढ़वा पच्चीस, लोहरदगा अट्ठाईस, चतरा पच्चीस, गोड्डा एक सौ चार, जामताड़ा उन्नीस, dumka तिरानवे, साहिबगंज अठहत्तर और पाकुड़ से अठारह मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में तैंतीस सौ इक्यावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं, वहीं एक्टिव केस की संख्या तैंतीस हजार बानवे है। Jharkhand में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: Ranchi बारह हजार पाँच सौ सतासी, पूर्वी सिंहभूम अठहत्तर सौ इक्कीस, हजारीबाग बाईस सौ सात, बोकारो आठ सौ इकतालीस, धनबाद छः सौ बावन, रामगढ़ ग्यारह सौ इक्यावन, पश्चिमी सिंहभूम सात सौ बयालीस, कोडरमा चार सौ अंठावन, पलामू नौ सौ सैंतीस, देवघर आठ सौ सैंतालीस, गुमला तीन सौ बानवे, गिरिडीह एक सौ पच्चीस, खूंटी चार सौ तैंतीस, लातेहार दो सौ दस, सिमडेगा दो सौ अट्ठाईस, सरायकेला खरसावां चार सौ बयासी, गढ़वा तीन सौ पैंतीस, लोहरदगा चार सौ आठ, चतरा सात सौ बासठ, गोड्डा चार सौ बानवे, जामताड़ा दो सौ सड़सठ, dumka छः सौ चौबीस, साहिबगंज दो सौ बासठ, पाकुड़ में एक सौ छियानवे मरीज एक्टिव हैं। शिबू सोरेन दूसरी बार कोरोना संक्रमित। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष दिसोम गुरु शिबू सोरेन एक बार फिर कोरोना की चपेट में आ गए हैं। बता दें शिबू सोरेन की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव मिली है। रिपोर्ट आते ही Jharkhand का स्वास्थ्य महकमा चिंतित और सचेत हो गया है। बता दें पूर्व मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन के उम्र लगभग अठहत्तर साल है। इसे देखते हुए उन्हें Ranchi के मोराबादी स्थित आवास से सीएम हाउस पहुंचा दिया गया है। बता दें सीएम हाउस में शिबू सोरेन को आइसोलेशन में रखा गया है, जहां पूरी मेडिकल टीम उनके स्वास्थ्य की निगरानी कर रही है और इलाज भी किया जा रहा है। खूंटी में तीरंदाजी जीतने वालों को मिलती है एक एकड़ जमीन। Jharkhand के खूंटी जिले में एक दशकों से एक अनोखी तीरंदाजी प्रतियोगिता चली आ रही है। बता दें आमतौर पर प्रतियोगिता में विजेता को मेडल, शील्ड, ट्रॉफी और कैश प्राइज की जाती है, लेकिन Jharkhand की इस प्रतियोगिता में ऐसा इनाम दिया जाता है जिससे एक साल तक परिवार का पेट चलता है और खिलाड़ी पूरे तीन सौ पैंसठ दिन जीत का स्वाद चखता है। बता दें यह प्रतियोगिता हर साल मकर संक्रांति के मौके पर आयोजित होता है। केंद्रीय सरकार के जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने अपने ट्वीट पर इसकी सराहना करते हुए प्रदेश की इस विशेषता को दूर दूर तक पहुंचाया है। बता दें दशकों से चली आ रही यह परंपरा बेझा विद्या के नाम से जानी जाती है। प्रत्येक वर्ष यह प्रतियोगिता मकर संक्रांति के दिन आयोजित होती है। नौढी गांव के जमींदार समीर सिंह मुंडा के पूर्वजों के द्वारा सौ साल पूर्व से इस अनूठी परंपरा को आज भी कायम रखा गया है।
सिमडेगा के सभी स्कूलों के छात्र छात्राओं का खुलेगा खाता। सिमडेगा डीसी सुशांत गौरव की अध्यक्षता में मध्याह्न भोजन योजना अंतर्गत जिला स्तरीय स्टीयरिंग सह मॉनिटरिंग कमेटी की बैठक का आयोजन हुआ। बैठक में बताया गया कि सिमडेगा जिले के नौ सौ उनसठ विद्यालयों में मध्याह्न भोजन संचालित है। गोदाम हेतु सरकारी भवन चिन्हित करने की बात कही गई। उन्होंने छात्र छात्राओं के बीच वितरित चावल का बीआरपी सीआरपी को अनुश्रवण करने का निर्देश दिया। बता दें, प्रत्येक विद्यालय के 15 से 20 छात्रों का रैंडम जांच करते हुए 22 जनवरी तक जांच प्रतिवेदन समर्पित करने का निर्देश दिया। वहीं कुकिंग कास्ट आवंटन की उपलब्धता एवं वितरण की समीक्षा की। कैंप आयोजित कर लक्ष्य के अनुसार छात्र छात्राओं का खाता खोलने का निर्देश दिया। Jharkhand में पहली बार ओमिक्रोन के चौदह मामले मिले। Jharkhand में कोरोना का वर्तमान संक्रमण ओमिक्रोन की वजह से ही हो रहा था। राज्य में पहली बार कोरोना के इस वेरिएंट की होने की पुष्टि हुई है। बता दें, कुल चौदह सैंपल में ओमिक्रोन मिला है। रिम्स से भुवनेश्वर स्थित आईएलएस को भेजे गए सैंपल की हुई जीनोम सीक्वेंसिंग में इतने सैंपल में ओमिक्रोन होने का पता चला है। जेएसएससी के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू, नौ सौ छप्पन पदों पर निकली है वैकेंसी। स्नातक स्तरीय नौ सौ छप्पन पदों पर बहाली के लिए ऑनलाइन आवेदन जमा होने शुरू हो गए हैं। बता दें, चौदह फरवरी की मध्यरात्रि तक आवेदन पत्र भरे जा सकेंगे, जबकि सोलह फरवरी की मध्यरात्रि तक परीक्षा शुल्क भुगतान तथा फोटो व हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन का प्रिंट लेने के लिए अठारह फरवरी की मध्यरात्रि तक लिंक उपलब्ध रहेगा। उल्लेखनीय है कि Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार इक्कीस के तहत स्नातक स्तरीय नौ सौ छप्पन पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू की गई है। सरेंडर करने की तैयारी में PLFI supremo Dinesh Gop. PLFI supremo Dinesh Gop को हथियार सप्लाई व उसके लेवी के पैसे का इन्वेस्टमेंट के मामले की जांच जारी है। अब तक की जांच में यह बात सामने आई है कि दिनेश गोप और निवेश पोद्दार का दिल्ली से कनेक्शन है। दोनों का वहां कई लोगों से संपर्क है। यह भी कहा जा रहा है कि दिल्ली में एक बड़े राजनेता के यहाँ तैनात एक पुलिसकर्मी से दिनेश गोप की नज़दीकी है। उससे संपर्क कर दिनेश गोप खुद के सरेंडर कराने की योजना बना रहा है। बता दें, इसे लेकर वह पूर्व में कई बार दिल्ली भी जा चुका है। कॉलेज की अधूरी पढ़ाई के लिए यूजीसी ने जारी किया बैंक ऑफ क्रेडिट का संशोधित गजट। जिन विद्यार्थियों की पढ़ाई किन्हीं कारणों से बीच में छूट गई है तो उनके लिए एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट लाभदायक साबित होगा। बता दें, नई शिक्षा नीति के तहत यूजीसी ने इसका संशोधित गजट जारी कर दिया है। साथ ही सभी विश्वविद्यालय व कॉलेजों को इसे लागू करने को कहा है। इस व्यवस्था से छात्रों की पढ़ाई बेकार नहीं जाएगी। बता दें, छात्रों ने जितने समय तक पढ़ाई की है उसी आधार पर उन्हें प्रमाण पत्र दिया जाएगा। इसके बाद वे सशर्त जब चाहे अपनी पढ़ाई वहीं से शुरू कर सकते हैं।
Ranchi दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस ट्रेन पर खाने पीने की सुविधा बहाल। Ranchi नई दिल्ली Ranchi राजधानी एक्सप्रेस में यात्रियों के लिए खाने पीने की सुविधा शनिवार से दोबारा बहाल कर दी गई है। बता दें, कोरोना काल में संक्रमण फैलने से रोकने के लिए अब तक यह सेवा बंद थी। ऐसे में यात्रियों को या तो अपने साथ खाने पीने का सामान ले जाना पड़ता था। बता दें, कई यात्री या तो स्टेशन से खाना लेते थे या ऑनलाइन पैकेट फूड की बुकिंग करते थे। इस ट्रेन में दोबारा खाने पीने का सेवा बहाल होने पर यात्रियों ने प्रसन्नता जताई है। बोकारो गोला ओरमांझी एक्सप्रेसवे को मिलने वाली है मंजूरी। बोकारो से गोला ओरमांझी एक्सप्रेसवे निर्माण की योजना को जल्द मंजूरी मिलने वाली है। बता दें, इसके लिए जल्द टेंडर निकलने वाला है। एनएचएआई ने इसकी सारी प्रक्रिया पूरी कर भारत सरकार को भेज दिया है। वहां से जल्द टेंडर जारी होने वाला है। बता दें, बोकारो से गोला और गोला से ओरमांझी दो सेक्शनल में टेंडर जारी किया जाएगा। दोनों सेक्शन मिलाकर इसकी कुल लागत करीब 1700 करोड़ रुपए आएगी। यह प्रोजेक्ट एक्सप्रेसवे होगा जो वर्तमान में ओरमांझी सिकंदरी गोला बोकारो सड़क के आसपास ही होगा। Jharkhand में ओमिक्रोन की पुष्टि, अब सतर्क रहिए। राज्य में एक्टिव केस की संख्या तैंतीस हजार के आसपास है, जिसमें यह पता नहीं चल पा रहा है कि ओमिक्रोन से फिलहाल कितने संक्रमित हैं। हालांकि स्वास्थ्य विभाग ओमिक्रोन से संक्रमित होने वाले से लगातार संपर्क में है। बता दें, राज्य में ओमिक्रोन की पुष्टि हो गई है। ऐसे में लोगों को और भी सावधानी व सतर्क होना जरूरी हो गया है। कोरोना का फैलाव राज्य के जिन जिन जिलों में ज़्यादा है, वहां पर ओमिक्रोन की पुष्टि के बाद ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। राज्य के Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, हजारीबाग, रामगढ़, देवघर, धनबाद, चतरा और पलामू आदि जिलों में ज़्यादा संक्रमित है। इसके लिए यहाँ ज़्यादा सख्ती की जरूरत है। लातेहार में जियो का नेटवर्क नहीं होने से ग्रामीणों में आक्रोश। Jharkhand के लातेहार जिले के गारू प्रखंड की बारेसांड पंचायत क्षेत्र के ग्रामीणों ने जियो नेटवर्क को चालू करने की मांग को लेकर रविवार को एस एच नौ मेदिनीनगर महुआ टांड़ मुख्य पथ को सुबह से जाम किया है। बता दें, मेदिनीनगर महुआ टांड़ और लातेहार जाने वाली यात्री बसें इस जाम में फंसी है। जाम से लगभग एक किलोमीटर की लंबी कतार में वाहन खड़े हैं। इनका कहना है कि वन विभाग के कारण नेटवर्क की समस्याओं से वे जूझ रहे हैं। डिजिटल युग में भी वे इंटरनेट से वंचित हैं। स्कूली बच्चे कोरोना काल में ऑनलाइन शिक्षा से पूरी तरह वंचित हो गए हैं। जब तक नेटवर्क को चालू नहीं किया जाता तब तक सड़क जाम रहेगा। Jharkhand के ईट भट्टे से छत्तीसगढ़ के बत्तीस मजदूर कराए गए मुक्त। गुमला जिला प्रशासन ने भरनो प्रखंड के सुपा गांव स्थित स्मार्ट मार्का ईट भट्टे से छत्तीसगढ़ के बत्तीस श्रमिकों को मुक्त कराया है। उसके बाद सभी मजदूरों को उनके घर भेजा गया। बता दें, मजदूरों ने प्रताड़ना के बाद राज्य प्रवासी मजदूर नियंत्रण कक्ष Jharkhand सरकार से शिकायत करते हुए मदद मांगी थी। इसके बाद गुमला जिला प्रशासन हरकत में आया और सभी श्रमिकों को मुक्त कराकर बस से सुरक्षित घर भेजा है।
पचहत्तर करोड़ सूर्य नमस्कार अभियान को लेकर Jharkhand में काफ़ी उत्साह। स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर पचहत्तर करोड़ सूर्य नमस्कार करने का लक्ष्य राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, पतंजलि योगपीठ, भारत सरकार के आयुष मंत्रालय सहित कई संगठनों ने रखे हैं। बता दें, इस कार्यक्रम में अपने देश के साथ साथ विदेश से भी लोग शामिल हो रहे हैं। पचहत्तर करोड़ के लक्ष्य को प्राप्त करने की शुरुआत आज से Jharkhand में हो गई है। इस कार्यक्रम को लेकर Jharkhand में काफ़ी उत्साह है। बता दें, राज्य के सभी जिलों में आयोजित इस कार्यक्रम में पहले दिन हजारों लोग शामिल हुए।
बता दें
Jharkhand में 23 जनवरी तक चलने वाले इस सूर्य नमस्कार कार्यक्रम के तहत पहले दिन प्राप्त सूचना के अनुसार लगभग पंद्रह हजार स्थानों पर सामूहिक कार्यक्रम हुए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.